चलिए अब आते हैं विजुअल पाथवे में। मान लीजिए कि ये वाला आई क्या है हमारा लेफ्ट आई या राइट I. इसमें जो डिफेक्ट हो रहा है उसको कहते हैं लेफ्ट विजुअल फील्ड, यहाँ जो हो रहा है उसको कह रहे हैं राइट विजुअल फील्ड इफेक्ट होगा, ठीक है। सबसे पहले आई को भी दो पाथ में बांटा गया है, जो नोज के तरफ है उसको नजल और जो नोज से अवे है उसको टेम्पोरल पाथ कहा गया है। दोनों तरफ ये कह दिए, ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है। इतना भी समझ में आ गया, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ से जो पाथ क्या जा रहा है, नर्व फाइबर जा रहा है, वो सबसे पहले जाएगा कहाँ पर, ऑप्टिक नर्व में। ऑप्टिक नर्व से वो जाएगा ऑप्टिक ट्रैक में, ऑप्टिक ट्रैक से जाएगा वो लेटरल गेनिकुलेट न्यूक्लियस में, या बोदिज कह सकते हैं। और उसके बाद वो कहाँ जाएगा, उसके बाद वो जाएगा, ये जो नीचे वाला है इसको कहते हैं इन्फीरियर ये रेटिनल फाइबर, जिसको मेयर लूप भी कहते हैं। और ये जो सुपीरियर वाला है उसको हम कहते हैं, ये सुपीरियर वाला, इसको कहते हैं सुपीरियर रेटिनल फाइबर या बाउम लूप, ठीक है। ये दोनों मिलके फिर कहाँ जाएगा, तो ये दोनों जाएगा कैल्केरियन सल्कस में, ठीक है। और ये कैल्केरियन सल्कस कहाँ होता है, कॉर्टेक्स में होता है। यहाँ तक समझ में आ गया पाथवे। पाथवे में क्या क्या है, सबसे पहले ऑप्टिक नर्व, फिर ऑप्टिक ट्रैक, फिर लेटरल जेनिकुलेट बॉडीज, और फिर उसी में फिर दो फाइबर आएगा, ये सुपीरियर और इन्फीरियर, और सुपीरियर इन्फीरियर दोनों कहाँ जाएगा, कैल्केरियन सल्कस में, ठीक है। यहाँ तक समझने तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके बाद क्या होता है ना कि मान लीजिए कि हमारा ये तो जानते हैं कि अपोजिट साइड अफेक्ट करता है। मान लीजिए पहले राइट का बताती हूँ। राइट का जो है वो सबसे पहले जाएगा कहाँ पर, तो राइट जो वाला नोजल नजल पाथ है वो जाएगा टेम्पोरल पाथ में, और फिर वो चला जाएगा कहाँ, सारे पाथवे को पूरा करते हुए कैलकरीन। लेकिन जो टेम्पोरल पाथ है वो जाएगा नजल तरफ और वो क्रॉस करेगा। एक बात याद रखिएगा, नेजल पाथ सिर्फ एक बार क्रॉस करता है और उसके बाद वो साइड वाइज से सेम साइड में निकलता है। देखिए दोनों में आप यही देखिएगा। तो अगर याद करने का तरीका रहेगा, अगर भूल गए तो ये याद रखिएगा कि सबसे पहले क्या करना है कि दो आई बनाना है, एक टेम्पोरल पाथ, एक nasal path, nasal path temporal path, ठीक है। उसके बाद क्या याद रखना है कि जो नसल पाथ है वो सेम साइड जाता है, ठीक है, और जो सेम साइड चला गया, और जो टेम्पोरल साइड है वो डिफरेंट साइड जाता है। इस तरह से याद रखिएगा। और तीनों का तो आपको पता ही है कि कौन कौन सा ट्रैक होता है। सबसे पहले वो ऑप्टिक नर्व क्रॉस करेगा, फिर ऑप्टिक ट्रैक, फिर लेटरल जेनिकुलेट, और उसके बाद वो कैल्केरिन, ठीक है। यहाँ तक समझ गए, ठीक है। ये दोनों क्रॉस कर गया। सबसे पहले अब इसके डिफेक्ट के बारे में बात करते हैं, क्योंकि यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया। लेकिन एक चीज़ और, ये जो हमारा ये लेटरल जेनिकुलेट बॉडीज है ना, यहाँ पर भी मिली आपको सिक्स लेमिना मिलेगा। कितना lamina? Six lamina. One two three four five six, two three four five six, ठीक है। जो टू थ्री फाइव है, कौन कौन सा? टू थ्री और फाइव, इसमें मेनली टेम्पोरल फाइबर क्या होते हैं, ज्वाइन करते हैं, ठीक है। और वन फोर और सिक्स है, ठीक है, इसमें क्या है तो नजल फाइबर ज्वाइन करते हैं। यहाँ तक समझ में आया? नजल फाइबर ज्वाइन करते हैं। नजल का कौन सा है तो one four six, temporal fibre का कौन सा है टू थ्री फाइव, ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारा। देखिए अगर राइट I का कह रहे हैं तो राइट पहले इधर चला जाएगा और फिर ये सेम ट्रैक पे चला जाएगा, ठीक है, और टेम्पोरल डिफरेंट ट्रैक पे जाएगा। वैसे इधर का नेसल सेम साइड पे जाएगा और टेम्पोरल डिफरेंट साइड पे जाएगा। इसको याद करना बहुत ही ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि अगर क्या हो जाए कि हमारा ये लेसन हो जाए तो इसके कारण कौन से आई अफेक्ट होते हैं ये पता चलेगा। सबसे पहले आते हैं कि मान लीजिए हमारा कौन सा पार्ट अफेक्ट हुआ, तो राइट साइड का ऑप्टिक नर्व अफेक्ट हुआ। कौन? राइट साइड का, ये राइट साइड है, इसका ऑप्टिक नर्व अफेक्ट हुआ पहला में। पहला में क्या हुआ? राइट साइड का ऑप्टिक नर्व अफेक्ट हुआ। तो इसमें क्या होगा? सबसे पहले डॉक्टर हैं, वो क्या करेंगे, आपके सामने बैठेंगे। अगर लेफ्ट आई चेक करना है तो डॉक्टर का भी लेफ्ट आई होगा, आपका भी लेफ्ट आई होगा। अगर राइट साइड चेक करना है तो डॉक्टर क्या करेंगे, राइट साइड पेशेंट का और अपना भी राइट साइड और लेफ्ट आई को बंद रखेंगे, मतलब सेम साइड सेम साइड चलता है। यहाँ तक समझ में आ गया? ठीक है। मान लीजिए कि आपका क्या हुआ है, राइट साइड का ऑप्टिक नर्व क्या हो गया, उसमें लेसन हो गया। तो इससे क्या होगा, ये मेनली होता है, याद रखिएगा, पिट्यूटरी एडिनोमा के कारण। अब क्या होगा, जो ये नसल वाला है, ये वाला, ये वाला भी हमारा अफेक्ट होगा और टेम्पोरल वाला भी अफेक्ट होगा। तो इसका मतलब कि ये इसका साइड भी चला जाएगा और इसका साइड भी चला जाएगा। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, इसको हम कह सकते हैं complete blindness of right eye, ठीक है। इसको या तो कह सकते हैं राइट मोनोकुलर ब्लाइंडनेस। क्यों? क्योंकि सिर्फ एक आँख में ब्लाइंडनेस हुआ है, या कह सकते हैं राइट एनोपिया, ठीक है। मान लीजिए कि लेसन यहाँ पर हुआ है, अब ये लेसन यहाँ पे हुआ है तो हमारा ये वाला नर्व फाइबर भी अफेक्ट होगा, ये वाला नर्व फाइबर भी अफेक्ट होगा, तो यहाँ पर भी ब्लाइंडनेस आएगा और यहाँ पर भी ब्लाइंडनेस आएगा। तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको कहेंगे complete blindness of left eye, ठीक है। और या क्या कहेंगे? लेफ्ट मोनोओकुलर ब्लाइंडनेस या लेफ्ट एनोपिया, ठीक है। ये समझ में आ गया दोनों का एक एक। लेकिन अगर समझ लीजिए कि जो विजन लॉस हुआ, जो विजन हुआ, लेसन जो हमारा आया वो central path of optic chiasm में आया। कहाँ? Central path of optic chiasm में आया, ठीक है। तो इससे क्या होगा? देखिए ऑप्टिक कयाज्म से कौन क्रॉस कर रहा है? हमारा टेम्पोरल पाथ, और ये मेनली पिट्यूटरी के कारण ही होता है, पिट्यूटरी ट्यूमर के कारण होता है, ठीक है। तो या इससे क्या होगा? हमारा टेम्पोरल पाथ इफेक्ट हो रहा है, तो इधर से हमारा ये वाला साइड इफेक्ट होगा और इधर से ये वाला साइड इफेक्ट होगा। देखिए ये है लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, दोनों अलग अलग हो रहा है, एक का लेफ्ट साइड एक का राइट साइड, तो इसको क्या कहेंगे? हेट्रोनिमस, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे? बाई टेम्पोरल हेट्रोनिमस। यहाँ तक समझ में आ गया। ये इसको हेमी एनोपिया भी कहेंगे। क्या? हेमी एनोपिया। हेमी एनोपिया क्यों कहेंगे? क्योंकि इसका एक ही पाथ, आई का आधा पाथ ही अफेक्ट हो रहा है, ठीक है। या कहेंगे इसको बाई टेम्पोरल हेट्रोनिमस, ठीक है, या इसको टनल विजन भी कहेंगे, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीसरा समझिए, अगर लेसन जो हो वो lateral path of optic chiasm और एक साइड में हो, ठीक है, क्या? Lateral path of optic chiasm और एक साइड में हो तो क्या होगा? देख क्या होगा, मान लीजिए लेटरल साइड यहाँ पे अफेक्ट हुआ, तो इसके कारण कौन सा होता है? हमारा जो राइट I है उसका नेजल फील्ड इफेक्ट होगा, मतलब कि ब्लाइंडनेस यहाँ आएगी, तो इसको क्या कहेंगे? राइट नेजल हेमी अनोपिया। लेकिन मान लीजिए यहाँ ना आके यहाँ पर हो तो इसको क्या कहेंगे? ये वाला पाथ अफेक्ट होगा, तो इसको कहेंगे लेफ्ट नेजल हेमी एनोपिया, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मान लीजिए दोनों पाथ लेटरल पाथ में एक साथ अफेक्ट हो तो क्या होगा? दोनों का नजल पाथ अफेक्ट होगा, तो इसको क्या कहेंगे? पहले तो बाई नजल, क्योंकि दोनों का नोज अफेक्ट हुआ है, फिर हेट्रोनिमस। हेट्रो क्यों? यहाँ right left right left right, तो जो लेफ्ट आई है उसका राइट पाथ अफेक्ट हुआ है, जो राइट आई है उसका लेफ्ट आई अफेक्ट हुआ है, इसलिए इसको क्या कहेंगे? हेट्रोनिमस, हेट्रोनिमस। और पूरा आई का पूरा आई तो नहीं, आधा आई अफेक्ट हुआ, इसलिए इसको कहेंगे हेमी एनोपिया, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अब जो केस है उसमें क्या है कि मान लीजिए जो लेसन है वो ऑप्टिक ट्रैक में स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो मान लीजिए सबसे पहले राइट साइड के ऑप्टिक ट्रैक में लेसन अफेक्ट हुआ, तो इससे क्या होगा, देखिए कहाँ जा रहा है, ये वाला पाथ जा रहा है यहाँ पर, मतलब ये आई में ब्लाइंडनेस हो रहा है, और ये वाला पाथ जा रहा है यहाँ पर, मतलब ये पाथ में ब्लाइंडनेस होगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, दोनों लेफ्ट साइड में ब्लाइंडनेस हो रहा है, इसलिए क्या होगा, होमोनिमस, ठीक है। और किधर कौन से आई में हो रहा है, तो मेनली लेफ्ट साइड में हो रहा है, इसलिए लेफ्ट हेमोनिमस हेमो हेमी एनोपिया। क्या लेफ्ट साइड में दोनों हो रहा है, होमोनिमस हेमी अनोपिया, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मान लीजिए कि एग्जाम्पल के लिए सिर्फ समझाने के लिए अगर मान लीजिए यही राइट साइड में हुआ तो क्या होगा, तो यहाँ से इसको ऐसे ले जाइए, इसको यहाँ पर और इसको यहाँ पर से इस तरह से ले जाइए, इसका मतलब क्या हो जाएगा, राइट होमोनिमस हेमी एनोपिया, सिंपल है। अब मान लीजिए जो हमारा लेसन है ना वो यहाँ पर है, यहाँ पर कहने का क्या मतलब है, upper lip of calcarine sulcus on the right side, right side का पहले बता रही हूँ, या सिर्फ राइट सुपीरियर रेटिनल फाइबर में हो रहा है, तो क्या होगा, एक चीज़ याद रखिएगा, अगर अपर है तो लोअर पाथ को अफेक्ट करेगा, या सुपीरियर है तो इन्फीरियर पाथ को अफेक्ट करेगा। मतलब कि इसका क्या है, अगर लोअर फील्ड है, ठीक है, तो वो सुपीरियर रेटिना को अफेक्ट करेगा, अगर अपर फील्ड है या अपर लिप है तो वो क्या करेगा, लोअर रेटिना को अफेक्ट करेगा, ठीक है। तो अपोजिट, तो यहाँ पर क्या बोला है, सुपीरियर, तो सुपीरियर वाला जा रहा है, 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 टेम्पोरल का लोअर पाथ को अफेक्ट करेगा, ठीक है। और इधर से ये वाला जा रहा है, ये ये ये, इसका लोअर पाथ अफेक्ट करेगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको तो सबसे पहले सेम साइड में हो रहा है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, ठीक है, तो इसको क्या कहेंगे, होमोनिमस, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेफ्ट साइड में हो रहा है तो लेफ्ट होमोनिमस, ठीक है। लेकिन देखिए ये क्या पूरा हो रहा है तो कंप्लीट होता, अगर हाफ हो रहा था तो हाफ होता, लेकिन ये क्या है, ये क्वाड्रेंट पाथ है, तो इसको क्या कहेंगे, क्वाड्रेंटिक एनोपिया। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे ही मान लीजिए कि इधर वाला में होता तो इसको क्या कहते हैं, right right homonymous inferior quadrant anopia, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मान लीजिए कि लेसन जो हुआ वो कहाँ पे हुआ, वो लोअर लिप में हुआ या इन्फीरियर रेटिना में हुआ, ठीक है, सुपीरियर में नहीं, अब इन्फीरियर इस वाला पार्ट में हुआ, ठीक है, तो क्या होगा, तो अभी क्या बताए थे, अगर सुपीरियर में हुआ तो इन्फीरियर पार्ट अफेक्ट हुआ था, अब इन्फीरियर रेटिना में हुआ तो पहले तो इस तरह जाएगा यहाँ पर, और ये किसको अफेक्ट करेगा, सुपीरियर पाथ को। वैसे ही ये इस तरह से यहाँ पर जाएगा और ये अफेक्ट करेगा किसको, तो सुपीरियर पाथ को, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे सबसे पहले ये लेफ्ट तरफ है तो लेफ्ट होमोनिमस क्योंकि सेम साइड है, सुपीरियर क्वाड्रेंटिक एनोपिया, ठीक है। यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मान लीजिए अब लेसन कहाँ है, राइट ऑप्टिक में है या राइट जेनिकुलो कैलकेरिन पाथवे में है, तो अब मान लीजिए यहाँ पर है, इसी को कहेंगे ना ये जेनिकुलो कैलकेरिन ट्रैक दोनों के बीच में, ठीक है। तो इससे क्या होगा, देखिए ये यहाँ से जा, यहाँ पे था ना, तो यहाँ से गया, ये वाला पाथ को अफेक्ट किया, और ये यहाँ से गया, ये वाला पाथ को अफेक्ट किया। इसका मतलब क्या, अगर आप ये पाथवे आपको बनाने आ जाएगा तो आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा नेमिंग करना। अब क्या है, ये लेफ्ट साइड में है तो लेफ्ट, और क्या है तो होमोनिमस क्योंकि सेम साइड है, होमोनिमस देखिए लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। फिर इसमें क्या है, तो इसमें क्या है, तो आधा अफेक्ट हुआ है तो क्या हो जाएगा, हेमी एनोपिया, मतलब लेफ्ट होमोनिमस हेमी एनोपिया इसको कहेंगे। लेकिन मान लीजिए कि लेसन आ गया राइट विजुअल कॉर्टेक्स में, कॉर्टेक्स ब्रेन का अफेक्ट हो गया, तब क्या होगा, तो इसमें मेनली हमारा हो जाएगा left homonymous anopia hemianopia with macular sparing. Same चीज़ होगा इसमें भी, तो इसमें कैसे सेम चीज़ होगा, तो यहाँ पर भी ये भी ऑब्स्ट्रक्शन होंगे तो सेम चीज़ होंगे, ठीक है। अगर राइट साइड कह रहा है तो, और इसके कारण सेम नेमिंग होगा, लेकिन इसमें ये होगा ना कि मैकुलर स्पेयरिंग, इसको क्या लिखेंगे, left homonymous hemianopia with macula sparing, ठीक है। मैकुला स्पेयरिंग क्यों लिखेंगे, जो मैकुलर रीजन होता है ना वो ऑप्टिकल लोब में होता है और उसमें डबल ब्लड सप्लाई होता है, एक तो पोस्टीरियर सेरिबुलर आर्टरी से और दूसरा मीडियल सेरिबुलर आर्टरी से, इसलिए हमारा जो मैकुला पाथ होता है ना वो अफेक्ट नहीं होता है। तो इस तरह से हमारा विजुअल फील्ड समझ में आ गया होगा। रिवीजन के लिए चलिए एक और कर लेते हैं। सेंट्रल स्कोटोमा कहने का क्या मतलब है, सेंट्रल में डार्कनेस हुआ होगा। मोनो ऑकुलर लेसन विजन कहने का क्या मतलब है कि कोई एक पाथ अफेक्ट हुआ है। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है क्या है, ए, ए में यहाँ पर हो रहा है जो हमारा नर्व फाइबर अंदर में है उसमें प्रॉब्लम हो रहा है तो सेंट्रल स्कोटोमा होगा। बी मतलब क्या हो गया कि ऑप्टिक नर्व है उसमें ऑक्लूजन हो रहा है तो मोनो ऑकुलर लॉस होगा, ठीक है।
ये लेफ्ट और राइट आई है। देखिए राइट तरफ ऑक्लूजन हो रहा है तो राइट मोनोऑकुलर विजन लॉस होगा, लेफ्ट तरफ ऑक्लूजन होगा तो लेफ्ट मोनोऑकुलर विजन लॉस होगा, ठीक है। और अगर आप देखिए तीसरा केस क्या है, बीच में हो रहा है तो क्या हो जाएगा, बाय टेम्पोरल हेमियानोपिया। क्यों? तो बीच में जो हो रहा है तो इससे जो ये वाला पाथ अफेक्ट हो रहा है, कौन सा पाथ रुकिए, बीच में हो रहा है तो आपको क्या बताए थे कि क्रॉसिंग में मेनली कौन सा पाथ होता है, टेम्पोरल पाथ होता है। और जो नेसल पाथ होता है वो क्या होता है, देखिए जो नेसल पाथ होता है वो साइड से निकल जाता है, और जो क्रॉसिंग में होता है वो टेम्पोरल पाथ होता है। ये बहुत ही ज़रूरी है याद रखने के लिए। तो अगर बीच में हो रहा है इसका मतलब कौन सा पाथ है, टेम्पोरल पाथ है, दोनों तरफ का है, इसलिए bi temporal hemianopia. D G H, D और कहाँ है जी और एच, अगर ये तीनों इफेक्ट होगा तो क्या होगा, कॉन्ट्रालेटरल होमोनिमस हेमीनोपिया। कॉन्ट्रालेटरल मतलब लेटरल पाथ में दोनों का सेम साइड हेमीएनोपिया। अगर ई और जे में, ई और जे, जे कहाँ है, जे जे दिख नहीं रहा है, ई और जे यहाँ और यहाँ हुआ तो क्या होगा, कॉन्ट्रालेटरल सुप्रा क्वाड्रिटोपिया अभी बताए थे। फिर कॉन्ट्रालेटरल इंफीरियर टोपिया, इंफीरियर टोपिया मतलब सुपीरियर लिप अफेक्ट हो रहा होगा या अपर लिप, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। मैकुला स्पेयरिंग मतलब कि कॉर्टेक्स अफेक्ट हो रहा है, के देखिए यहाँ पे देखिए हमारा कॉर्टेक्स अफेक्ट हो रहा है, ठीक है। समझ में आ गया विजुअल फील्ड डिफेक्ट और फिजुअल।